हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है देवराज पटेल और YouTube पे मेरे चैनल का नाम है Mr DevrRajsinh Patel. और YouTube पे मैं फर्स्ट टाइम जब अपलोड किया था तो बस यूं ही मैंने अपलोड कर दिया था, वीडियो एक आध दो बनाने के बाद अपलोड कर दिया था। लेकिन बाद में धीरे धीरे YouTube के बारे में जैसे जैसे पता चला कैसे अपलोड करते हैं, कैसे एडिट करते हैं, तो धीरे धीरे मैंने उसके बारे में नॉलेज प्राप्त की और उसके बाद मैंने अपलोड करना चालू कर दिया। और आप लोगों ने वीडियो भी मेरी देखी होगी कि अभी तक मैंने पंद्रह बीस वीडियो जो बनाए हैं वो ट्रैवलिंग के ऊपर है। तो हम जब भी YouTube पे वीडियो बनाते हैं तो उसमें बहुत सारी मेहनत लग जाती है। जो भी यूट्यूबर है उनको तो पता ही है कि एक वीडियो जो बनाना है बहुत ही मुश्किल है। एक वीडियो जो अगर पाँच से दस मिनट का भी बना लेते हैं, अगर कहीं पे भी ट्रैवलिंग का हो और कुछ भी नया हो तो कुछ स्क्रिप्ट भी लिखना पड़ता है। ट्रैवलिंग का हो तो उसको भी ध्यान में रखना पड़ता है कि कुछ <clears throat> nature वगैरह कोई जगह जहाँ पे दिखानी है। और उसके बाद जो वीडियो शूट किया हुआ होता है वो सब जाके एडिट करना पड़ता है। और एडिट करने के लिए भी कम से कम एक से दो तीन घंटा लग जाता है, तब जाके ये वीडियो परफेक्ट बन जाती है। फ्रेंड्स, पिछले संडे को मैंने कोई video upload नहीं की थी क्योंकि मैं थोड़ा बीमार हो गया था, फीवर जैसा हो गया था, तो इसलिए मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था और नया वीडियो भी कुछ बना नहीं पाया था। तो इसलिए सोचा कि आज भी कोई वीडियो नहीं बनाया, लेकिन आज सोचा कि चलो यहाँ घर पे बैठ के ही थोड़ा वीडियो क्रिएट कर लेता हूँ। और वीडियो बनाने का मकसद भी बता बता दे कि जो YouTube पे मकसद क्या है मेरा, वो भी आपको बता दे, क्लियर कर दे। पहले तो सिर्फ यूं ही मैंने जनरली YouTube पे चैनल खोल लिया था और चला दिया था, लेकिन बाद में धीरे धीरे नॉलेज बढ़ता गया। Dashboard YouTube का आता है, आप जो यूट्यूबर है उनको तो पता ही है, लेकिन जनरल जो यूज़ नहीं करते जो यूट्यूब, उनको बता दूं मैं कि यूट्यूब का जो है वो एक Dashboard होता है और Dashboard पे सारी के सारी के जो है डेटा है, जो अपलोड करते हैं, कौन देखता है, कितने लोग देखते हैं, कितनी मिनट्स देखते हैं, कहाँ के लोग देखते हैं, वो सब भी डेटा है वो YouTube पे Dashboard पे है, वो शो होता है। तो पूरा के पूरा कितनी वीडियो है, सब्सक्राइब भी कितना है, वो सब आ जाता है। और अभी तो बहुत सारे अपडेट्स आए हैं YouTube पे आए, Dashboard में भी नए नए फीचर्स आ गए हैं। आपके जो सब्सक्राइबर्स है जो यानी कि जो Dashboard पे जो सब्सक्राइब जो चैनल को करते हैं, उस पर जो व्यूज़ आते हैं, वो कितने, कौन से सब्सक्राइब द्वारा आते हैं कौन से सब्सक्राइबर है जो हमारे सब्सक्राइबर होते हैं, वो भी वीकली एक Dashboard होता है, उसमें भी दिखाई देता है कि कौन से वार को कितने एक्टिव होते हैं तो कि वो भी पता चलता है कि कौन से वार को कौन से टाइम पे ज़्यादा एक्टिव रहते हैं यूट्यूब पे लोग तो उस टाइम पे भी हम सर्च करते हैं और उस टाइम पे भी देख के हम यूट्यूब पे video upload करते हैं। तो उससे क्या बेनिफिट होता है कि जो टाइम पे माना कोई मंडे है और ट्यूसडे है, वो बारह से एक के बीच या तीन से चार के चार के बीच के में जो लोग है वो ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। तो उस टाइम पे अगर जो video upload कर दी तो वो वायरल होने की संभावना है जो ज़्यादा बढ़ जाती है। जिससे कि जो भी वीडियो आप देख रहे होगे उसमें काउंट होता है कि इतने व्यूज़ आ गए, वन के आ गया, वन मिलियंस आ गए, इतने सारे व्यूज़ होते हैं। वो उसमें भी क्या है कि ज़्यादातर जो वन घंटे में, वन डे डे के अंदर जो ज़्यादा व्यूज़ पाता है वीडियो, वो ज़्यादा पॉपुलर होता है। यूट्यूब भी उसे ज़्यादा ही <clears throat> उसे लोगों तक पहुंचाता है। जब भी आप कोई ऐसा वीडियो देखते हो कि आपके यूट्यूब जैसे ही खोलते हो, ओपन करने के साथ ही आपके आगे आ जाता है। आपने सर्च कभी नहीं किया होगा, लेकिन फिर भी आपके आगे ये शो हो जाता है और आप उसको क्लिक करके देखते हो। वैसे ही यूट्यूब आपको ये नए नए वीडियोस जो है ज़्यादा जो <clears throat> होते हैं व्यूज़ वाले, वो आपके सामने खुद ही रख देता है। यूट्यूब पे है बहुत सारे बड़े बड़े क्रिएटर्स है, यूट्यूबर्स है, जो बहुत सारे मिलियंस फॉलोअर्स है। हमारे तो अभी शुरुआत हुई है तो ज़्यादा कुछ नहीं है फॉलोअर्स सब्सक्राइबर, लेकिन आपको विनती करता हूँ कि आप अगर चैनल पे मेरे नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जैसे नई नई वीडियो हम बनाएंगे आप लोगों तो पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे और कुछ नया नया आपको जानने को मिले वैसे भी ट्राई करेंगे, ताकि आप लोगों को भी कुछ नया इंटरेस्टिंग जानने को मिल जाए और हम आपके लिए कुछ नया करने का और कुछ जुनून भी हमारे अंदर आ जाए, तो हम आपको कुछ नया करके भी दिखाए, कुछ नई कुछ चीज़ें दिखा सके आपको।
फ्रेंड्स, मेरे जो वीडियो होते हैं वो लाइफस्टाइल के रिलेटेड होते हैं ज़्यादा और ट्रैवलिंग के तो आप लोगों ने देखे होंगे। तो ट्रैवलिंग के आधार पे और लाइफस्टाइल के ऊपर ज़्यादातर वीडियो मैं बनाऊंगा। तो फ्यूचर्स में जो भी वीडियो आएंगे आप होप देखना पसंद करेंगे और कुछ नया डेली में अपडेट करता रहूँगा, ऐसा तो नहीं बोलता, लेकिन वीक में एक बार संडे तो मैं ज़रूर video upload करूँगा। तो आप देखते रहना मेरे चैनल पे, और अगर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।